हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। जी दोस्तों, आप देख रहे हैं कोलियस के पौधे। कोलियस को देखते ही मन बाग बाग हो जाता है, खुशी से भर जाता है। जी बहुत ही खूबसूरत से ये पौधे होते हैं। हम्म, बहुत सुंदर, बस कहिए मत। अगर आपने इस, इसे अपने गार्डन में ऐड कर दिया है तो बस कहने ही क्या। और दोस्तों एक और ख़ास बात, जी एक पौधे से आप बना सकते अनेक अनेक मतलब सैकड़ों। जी हाँ, हमने भी बनाए हैं कोलियस से कुछ इसी तरह के सैकड़ों plants, लेकिन कुछ अफसोस कि गर्मी में ये मुरझा से जाते हैं, गर्मों गर्मी के अंदर ही कुछ मायूस से हो जाते हैं। जी हम इनकी केयर गर्मी में कैसे करें, चलिए आज की वीडियो होने वाली है खास। वैसे देखा जाए हर एक की अपनी अपनी स्वभाव संस्कार होता है। जी चलिए कोलियस की हम बात कर रहे हैं कि कोलियस को इतना खूबसूरत हम कैसे रखें पूरी गर्मी में। जी अन्यथा यह थोड़ा सा बदरंग हो जाता है, इसकी पत्तियां एकदम ड्राई हो जाती हैं। लेकिन इतना रंगीन रखने के लिए आपको कुछ खास टिप्स अपनानी पड़ेंगी। नंबर एक, आप इसे झुंड में रखिए। जी हाँ, झुंड में रहना इसे पसंद है।
बस तो आप ऐसा कर सकते हैं, इसे पौधों के नीचे रख दीजिए।
थोड़ी
जी हाँ, आपके गार्डन में कुछ बड़े-बड़े पौधे होंगे यानी पेड़ होंगे, उनके नीचे रख दीजिए, थोड़ा सा मॉइस्चर बना रहेगा और इससे ये पौधे बदरंग होने से बच सकेंगे। देखिए, नहीं तो सीधी सीधी धूप पड़ेगी तो कुछ इस तरह का हाल हो जाएगा, जैसे कि ये हैं कोलियस। कोलियस की हमारे पास में कई वेराइटीज़ हैं और ये सारे कोलियस हमने कटिंग के द्वारा ही बना रखे हैं। चलिए इनकी कटिंग कैसे लगाते हैं उसके बारे में भी वीडियो होने वाली है, और साथ ही साथ कि आप इसको और अच्छा कैसे रख सकते हैं। जी फ्रेंड्स, इसे ज़्यादा से ज़्यादा जो है छिड़काव कीजिए पानी का, कुछ और नहीं। ज़्यादा फर्टिलाइज़र इसे अभी देने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, ज़्यादा गर्मी में अगर आपका पौधा रहेगा तो कुछ इस तरह का हो जाएगा, बदरंग सा, कोई भी इसमें अच्छे शेड नहीं आएंगे और पत्तियां भी जो हैं सूखी रूखी सी हो जाएंगी। तो नंबर एक, आप इसे सेमी शेड एरिया में रखिए। नंबर दो, आप इसे पौधों के आसपास रखिए, इसे एक अकेला मत छोड़िए अभी। नंबर तीन, पौधे को ज़्यादा से ज़्यादा इस पर दिन में तीन चार बार छिड़काव पानी का करते रहें। जी अदरवाइज़ अभी ये थोड़ा सूख सकता है और गर्मी का मौसम इसके लिए थोड़ा सा परेशानी का होता है, डल हो जाती हैं पत्तियां। इतना खूबसूरत सा पौधा अपनी बदरंगी बिखेरने लगता है, यानी बदरंगी हो जाती है इसकी पत्तियां। चलिए अब हम बात करते हैं कि इसको हम कैसे एक से अनेक बनाते हैं। इस पर हमारी वीडियो होने वाली है दोस्तों। इस तरह की थोड़ी सी मोटी हमने कटिंग ली है और ये देखिए मैंने इस तरह से इसकी कटिंग कर दी है। कटिंग करना वैसे भी इसके लिए ज़रूरी था, वो इसलिए ताकि ये थोड़ा सा पौधा बुशी बन सके। जी नहीं तो ये सीधा सीधा स्टेम की तरह खड़ा रहेगा। एक ही हाथ से मैं मोबाइल पकड़े हुए हूँ और दूसरे से फ्रेंड से मैं वीडियो बना रही हूँ कुछ इस तरह से। चलिए जो भी है।
हाँ, अब देखिए कटिंग कैसे लगानी है। इसकी ये पत्तियां हमने नीचे वाली जो है हटा दी कुछ इस तरह से। कटिंग थोड़ी सी मोटी लीजिए, ये याद रखिए। आ, अब मैंने ये कटिंग ले ली है और ये एलोवेरा ले लिया है। एलोवेरा फंगिसाइड का काम करता है, चाहे तो मैं इसके बीच में रख करके इसको लगा सकती हूँ, और या चलिए मैंने इसको कुछ इस तरह से एलोवेरा जेल के अंदर थोड़ा सा घिस लिया है। जी हाँ, एलोवेरा जेल लगा लिया है क्योंकि वो एक फंगिसाइड का भी काम करेगा और साथ ही साथ में जो है एक अच्छा बूस्टर भी है। हम्म, एलोवेरा आ, अच्छे पौधों की ग्रोथ के लिए भी अच्छा सक्सेस रहता है। चाहे तो मैं इस तरह से एलोवेरा के बीच में लपेट करके भी लगा सकती हूँ इसको। और चलिए मैं दो कटिंग लगाने वाली हूँ, एक कुछ इस तरह से और दूसरी, दूसरी जो है एलोवेरा केवल एक फंगिसाइड के रूप में लगा करके जी। और मैं इसके आजू बाजू में ही लगा देती हूँ क्योंकि मुझे ये प्लांट थोड़ा हेल्दी बनाना है और इस गमले को पूरे को भरना है। और साथ ही जी कुछ इस तरह से काफ़ी बुशी हो जाएगा ये प्लांट। चलिए, वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। और साथ ही आप भी इस तरह से एक पौधे से अनेक बनाने की तैयारी कर लीजिए। और ख़ास बात, वो ख़ास बात है कि आप इस पौधे को बदरंग होने से बचाइए। जी हाँ, गर्मियों में यदि आप इसकी केयर कर लेंगे तो बस फिर कहने क्या, बरसात और सर्दियों के अंदर ये बहुत ही खूबसूरत सा आ, मतलब दिखता है। ये कहिए कि मन को खुशी होती है, ऐसा लगता है जैसे किसी पेंटर ने बहुत अच्छी तरह से पेंट किया हो। सचमुच वो खुदा क्या सच कम कलाकार है। मैं तो एक एक पत्ते को और एक एक पौधे को, एक एक फूल को देखती हूँ तो उस रचनाकार पर बड़ा गर्व महसूस करती हूँ जी, क्योंकि उसने कितनी फुर्सत के अंदर इन पौधों को गढ़ा होगा। चलिए, तो इस तरह से फ्रेंड से हम जो थोड़ी सी परिपक्व हो हमारी स्टेम, उसकी कटिंग करके दूसरी जगह लगा सकते हैं और एक पौधे से अनेक बना सकते हैं। तो अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक कीजिए। और किस किस ने लगा रखा है जी ये कोलियस, और कौन से कोलियस का कौन सा नाम है, मुझे इनके नाम वगैरह नहीं मालूम, बस हाँ मुझे ये मालूम है ये कोलियस है। फ्रेंड्स, आपको ये जानकारी हो तो ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं आपकी कमेंट के इंतज़ार करूँगी। और अगला वीडियो में किस विषय पर बनाऊँ मुझे आप शेयर कीजिए। अब दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।